नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आप सबका दोस्त Saurabh Kumar और मैं स्वागत करता हूं आपके अपने हिंदी यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Saurabh Kumar एकेडमी। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Eastern railway job आ रखी है, ठीक है, आरआरसी। तो ये जॉब जो है हमारी RRC ER की है, ठीक है, और ये क्या है, कोलकाता में है, कोलकाता की है, ठीक है, Eastern railway की है और कहाँ पे है, कोलकाता की है। आपकी जॉब लोकेशन जो होगी वो कोलकाता होगी, ठीक है। आगे पूरी वीडियो में हम बात करेंगे कि स्टार्टिंग डेट क्या है, इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, कि क्या क्या आपको चाहिए, सारी डिटेल के अंदर बात करेंगे। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको जो भी हमारी वीडियो आएगी सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर हम बात करें, नोटिफिकेशन आ रखा है, ये जो एग्ज़ाम है मतलब जो वैकेंसी है ये रीओपन हुई है, रीओपन हुई है, ठीक है। ये वैकेंसी कब आई थी, इसका नोटिफिकेशन आया था 27/1/2020 में आया था, जिसकी ओपनिंग उस उस टाइम पे ये डेट थी और क्लोजिंग डेट कभी 13/3/2020 थी। तो कई लोग भर नहीं पाए थे लॉकडाउन वगैरह के चक्कर में, ठीक है। तो वेबसाइट ने बोला कि 15 दिन के लिए हम दोबारा इसे रीओपन करेंगे, तो अब ये रीओपन हो चुका है, ठीक है। तो इसकी स्टार्टिंग डेट जो अब एप्लीकेशन बिगिन हुई है कब से हुई है, 25/6 से लेके कब तक चलेगी ये, 9 जुलाई तक, 9 जुलाई तक चलेगी, ठीक है, 2020। 25 जून से लेके 9 जुलाई तक के लिए आप भर सकते हैं वेबसाइट पे जाके, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको। अगर हम बात करें जो स्टेट वाइज है और ये जो जॉब है टोटल कितनी जॉब्स आई है आपके लिए उसको बता देता हूँ मैं। तो टोटल जॉब है आपके लिए कितनी है, 2792, ठीक है, 2792 जो टोटल जॉब है। और अगर इसकी बात करें कि एलिजिबिलिटी क्या होगी या कितनी जॉब है उन सबको देखते हैं। तो पहले हम देखते हैं कितने यूनिट वाइज और डिवीज़न वाइज है। तो 6 डिवीज़न है टोटल इनके। पहला क्या है, हावड़ा, ठीक है, उसमें टोटल सीट की बात करें तो कितनी है, 659, ठीक है, 659 सीटें आ रखी हैं। इसके अंदर आप देख लो टोटल जनरल के लिए कितनी सीटें हैं, जनरल के लिए टोटल वैकेंसी कितनी है 270, ठीक है, एससी के लिए कितनी है 98, एसटी के लिए 49, ओबीसी के लिए 177 और ईडब्ल्यूएस के लिए 65, पीडब्ल्यूडी के 26, ठीक है, और ईएसएम के लिए कितनी है 20 सीटें।
सेल्डा डिवीज़न के लिए भी आई है, कितनी आई है टोटल सीटें 526 है। ये सारे अलग अलग डिवीज़न की है, आप देख लेना इसे डिटेल में, स्क्रीनशॉट ले लेना, मैं वीडियो को यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लेना इसका। अब मालवा डिवीज़न का भी स्क्रीनशॉट लेके आप देख लेना, आसनसोल का भी देख लेना, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, ये लास्ट का भी ले लो, एक मिनट, ठीक है। ये एफ लीलुआ वर्कशॉप, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, और ये लास्ट जो है आपका जमलपुर वर्कशॉप, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें आप, ठीक है। वैकेंसी है हर उसमें कितनी कितनी आ रखी है इसके अंदर देख लेते हैं, छः सौ अड़सठ है, तो टोटल जो है आपकी दो हज़ार सात सौ बानवे है, ठीक है टोटल। और ये जितनी भी चीज़ें देख लेना इसमें। अगर हम बात करते हैं कि एलिजिबिलिटी क्या होगी, क्या एलिजिबिलिटी होगी, तो आप कम से कम जो आपकी एज है, अगर मैं एज लिमिट की बात करूं तो एज लिमिट की बात, एज जो होनी चाहिए आपकी पंद्रह साल से लेके चौबीस साल होनी चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए, पंद्रह साल से चौबीस साल होनी चाहिए, ओके। और दूसरी चीज़, अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करूं मैं, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी आपकी कि जो एट्थ क्लास में होने चाहिए आप तो, और टेंथ पास होने चाहिए, एट्थ या टेंथ पास होना चाहिए, मिनिमम एज आज की फिफ्टीन होनी चाहिए। लेकिन क्या होना चाहिए, विद आईटीआई, आप आईटीआई आपने किया हो, आईटीआई होनी चाहिए, ठीक है, आईटीआई आपको किसी में करना चाहिए। और जॉब जो निकली है वेल्डर के लिए निकली है, ट्यूमर के, टर्नर के लिए, इलेक्ट्रीशियन के लिए, डीजल मैकेनिक के लिए, फिल्टर के लिए, वेल्डर के लिए, इन सब चीज़ों की आपके लिए जॉब निकली हुई है, ठीक है। रिलैक्सेशन की बात कर दें तो एस सी एस टी के लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन है, ठीक है। ओबीसी के लिए तीन साल का रिलैक्सेशन है, और पीडब्ल्यूडी के लिए कितने साल का है, दस साल का है। पीडब्ल्यूडी के लिए कितना है, दस साल का रिलैक्सेशन दे रखा है इसके अंदर। एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख लो, इधर लिखा हुआ है कितना है कि टेंथ पास होना चाहिए आपका, फिफ्टी परसेंट मार्क्स भी होने चाहिए, और एट्थ क्लास वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, वो नीचे दे रखा है थोड़ा, ठीक है। ये देख लो आप, ये सारी जॉब्स है आपकी। अगर आपसे पूछे कि जो सिलेक्शन है वो सिलेक्शन किसके बेसिस पे होगा, तो जो आपका सिलेक्शन होगा वो क्या होगा, जितने भी आपका परसेंटेज आई है उसकी मेरिट बनेगी, जितने जितने भी लोगों ने अप्लाई किया है, मिनिमम अप्लाई करने की आपकी परसेंटेज कितनी है कि आपकी 50% एग्रीगेट परसेंटेज होनी चाहिए, मतलब ओवरऑल जो परसेंटेज होनी चाहिए आपकी 50% तो एग्रीगेट होनी चाहिए, ठीक है। मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या है, आप एट्थ क्लास के हो सकते हैं, आप एट्थ क्लास के हो सकते हैं, ठीक है, या टेंथ के हो सकते हैं, दोनों में से। और दूसरी चीज़ क्या कह रहा है कि मिनिमम जो 50% आपका एग्रीगेट परसेंटेज होनी चाहिए, ओके।
और उसके बाद आपकी क्या होगी, मेरिट लिस्ट बनेगी। जितने भी लोग स्टूडेंट ने अप्लाई किया है तो ओवरऑल परसेंटेज की मेरिट लिस्ट बनेगी, उसके बेसिस पे आपको बुलाया जाएगा, आपको चुना जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। तो एप्लीकेशन फ़ीस जो होगी आपकी वो कितनी होगी, अगर जनरल के लिए बात करें तो सौ रुपये फ़ीस है, ठीक है। किस किस के लिए, अनरिजर्व के लिए, ओबीसी के लिए, ठीक है, इन सब के लिए फ़ीस कितनी है, सौ रुपये। और एस सी एस टी की बात करें, अगर एस सी एस टी की बात करें तो कोई भी फ़ीस नहीं है। एस सी एस टी हो गया या आपका पी डब्ल्यू डी हो गए, इन सब के लिए कोई भी फ़ीस नहीं है, ठीक है। एज लिमिट का ध्यान देना बस। तो आज की वीडियो में इतना ही। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। और वीडियो को, अगर वीडियो से आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन मिली है तो आप वीडियो को लाइक कर दें एक बार, ठीक है। और अगर आपको कोई क्वेरी वगैरह रह गई तो आप कमेंट करके बता दें हमें, ठीक है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें अपने दोस्तों में जिनको भी नीड हो, या जो भी आपके आसपास के लोग हों जिनको ज़रूरत हो, जो टेंथ क्लास या एट्थ क्लास पास करी हो जिन्होंने, ठीक है, उन सबको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, ठीक है। Thanks for watching.